अभी हम जौनपुर एक किसान के यहाँ आए थे और जौनपुर की कुछ मशहूर चीज़ें हैं जो आपको आ, हम बता दें। यहाँ पर सबसे जो मशहूर चीज़ है वो है मूली। और जो मूली यहाँ की मशहूर है वो ऐसा कहा जाता है कि इतनी बड़ी बड़ी मूली होती है यहाँ की कि जो कुएँ पे लकड़ी रखी जाती है वहाँ पर मूली रख करके उसका काम चलाया जाता था। हालाँकि हमने देखा नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर मूलियाँ काफ़ी बड़ी बड़ी होती हैं और फिलहाल कभी मौका मिला तो उस चीज़ को हम आप लोगों को दिखाएँगे। और जो दूसरी मशहूर चीज़ है वो है राम जौनपुर में ही एक स्थान है रामदयालगंज। और यहाँ पर एक जो इमरती आती है, यहाँ पर खोए वाली इमरती है। तो आप सब जब भी जौनपुर आने का मौका मिले तो इन दोनों चीज़ों को देखने और ट्राई करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा।
जब हम यहाँ पहुँचे तो रात हो चुकी थी। जो मनबोध राय जी थे वो माल लोड करवा रहे थे सुबह मंडी जाने के लिए। तो रात में हम यहाँ पर रुके थे और इंटरव्यू सुबह हुआ था, तो फिर जो है ये मंडी चले गए थे। इस वजह से मनबोध जी का इंटरव्यू तो नहीं हो पाया था, लेकिन उनके चाचा जी थे और उनके चाचा जी का ही जो इंटरव्यू लिया गया है। आगे वीडियो में देखिए।
किसान भाइयों नमस्कार। इस समय है हम मड़ियाहू जौनपुर उत्तर प्रदेश में और यहाँ पर एक किसान है और ये जो है kele ki kheti पिछले साल शुरू किए हैं। तो चाचा और भतीजा मिलकर के केले की खेती कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा रिस्पांस रहा है अब की बार। तो पिछली बार जब हम यहाँ पर आए थे तो होंडा एफ जे पाँच सौ का जो टीलर था वो, वो वीडियो यहीं पर शूट हुई थी, तब पौधा छोटा था। अब इनकी ज़्यादातर फसल कट चुकी है और कुछ ही बाग बचा हुआ है। तो आज हम इन किसान से मिलवाएंगे और ये अभी तक क्या-क्या समस्याएं झेले हैं और यहाँ तक कैसे पहुँचे हैं, क्या-क्या चीज़ें रही हैं, आज इस वीडियो में हम सब जानेंगे।
मेरा नाम उमेश कुमार राय, मैं जौनपुर ज़िला मड़ियाहूँ और चौरारी ग्राम सभा से बिलोंग करता हूँ और मैं पहली बार खेती किया हूँ और देव जी ने ही प्रकाश डाला है और हम लोग मतलब खेती करके काफ़ी मतलब आ, मतलब कह लीजिए कि खुश हैं केले की खेती से और अच्छा मुनाफा भी हो रहा है। और जो भी कठिनाइयाँ आई हैं वो तो हमेशा लगा रहेगा। अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आपको दिल से करना पड़ेगा, प्रकृति आपके विपरीत जा सकती है, तो उस उसके लिए आपको तत्पर रहना पड़ेगा। वैसे हम लोग खड़े भी थे और जो समस्या आई है, अब जैसे जल समस्या गर्मी के मौसम में हो सकती है, इसके लिए आपको बराबर तैयार रहना पड़ेगा। बारिश के मौसम में पेड़ लटकते हैं तो पट्टे लगाना, बांस लगाना, और सबसे बड़ी बात यह है कि फसल का उत्पादन करने के बाद मार्केटिंग की समस्या आती है, तो किसान भाइयों इसमें घबराना नहीं चाहिए। देव जी हैं और और लोग आपको मिल जाएंगे, आपके किसान भाई। जब फसल आपकी तैयार हो तो उसको मंडी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी स्वयं उठाइए और तभी आप अधिक से अधिक जो है लाभ को प्राप्त कर सकते हैं।
तो आप जब केला लगाए थे तो एक समस्या जो सबसे ज़्यादा किसानों को आती है वो ये आती है कि गांव वालों का जो रिस्पांस होता है वो कैसा था?
जी,
आप
निगेटिव रहता है। कोई कार्य आप करेंगे, नया करेंगे तो सारे लोग आपको मतलब पॉजिटिव थिंकिंग कम, निगेटिव थिंकिंग ज़्यादा देंगे। उससे आपको एक भी परसेंट घबराने की ज़रूरत नहीं है। केले की फसल एक ऐसी फसल है कि आपको कुछ भी पोजीशन में जाए लेकिन नुकसान देने वाली नहीं है किसान भाइयों।
आप ये पहली बार लगाए हैं।
और सबसे बड़ी बात ये कि आपके साथ देव जैसे मतलब महान पुरुष हैं, आप एनी टाइम इनसे जो भी हेल्प लेना चाहेंगे ले सकते हैं। ये हम लोगों के लिए मतलब समझ लीजिए कि भगवान की तरह जो है मिले हुए हैं। हमको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और जब जब हम लोगों ने इनसे आग्रह किया है, ये आकर के हम लोगों को मतलब सारी हेल्प किए हैं। तो हम इनको बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद देना चाहते हैं।
तो
और किसान भाई आप लोग इनसे जुड़िए और अपना मार्गदर्शन कराइए।
देखिए, आप जब केले की फसल लगाएं तो इसमें समस्या होती है, आजकल फसलों में रोग बहुत ज़्यादा लगता है।
जी जी।
तो अन्य फसलों के साथ अगर हम कंपेयर करें केले की फसल को, तो क्या इसमें बहुत ज़्यादा रोग लगते हैं?
जी,
क्या ऐसे रोग लगते हैं जो कंट्रोल नहीं हो सकते हैं?
नहीं, ऐसा तो नहीं है कि कंट्रोल नहीं हो सकते हैं। कंट्रोल होते हैं और आराम से होते हैं। केवल यही है कि केयर करना है। ऐसा नहीं है कि लगा दिए और फिर सो गए, दो महीने के बाद आए। आपको डेली अपने पौधे का केयर करना पड़ेगा और जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता है, समय समय से खाद, पानी, फंगिसाइड, सब मल्टीविटामिन्स, स्प्रे वगैरह आपको सब करना है और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी।
देखें, ये एक वर्षीय फसल है। एक वर्षीय फसलों में ये होता है कि सामान्यतः किसान जो हैं ये तीन महीने या छः महीने की फसलों को काटने के आदी हैं। तो ऐसे में जब उन्हें ज़रूरत पड़ती है केले लगाने की, तो केला आपका तकरीबन एक साल बारह महीने चौदह महीने ले लेता है पहली बार में। अब देखिए, जो केला यहाँ पर हमारे यहाँ जो है उत्तर भारत में तकरीबन बारह से चौदह महीने में कटता है, यही केला, यही वैरायटी आपका गुजरात है, महाराष्ट्र है, वहाँ पर तकरीबन नौ से दस महीने में कट जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अब हमारे यहाँ ज़्यादा समय में कट रहा है तो देखिए थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, जैसे कुछ लागत बढ़ जाती है, लेकिन ओवरऑल जो मुनाफा मिलता है ये अच्छा मिल जाता है। तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं होती है कि वहाँ पर नौ दस में कट रहा है हमारे यहाँ। देखिए ये जो कारण है ये जलवायु के कारण होता है। हम लोगों के यहाँ इतनी ठंडी पड़ती है कि पाँच महीने केले का विकास पूरे पूर रुका रहता है। तो अभी आपका कितना पौधा लगा हुआ है टोटल?
हमारा छः हज़ार पौधा लगा था।
और औसत उत्पादन अब की बार क्या मिला है?
कौन तो
औसत उत्पादन मतलब प्रति पौधे जो आपका औसत उत्पादन रहा है क्या रहा है?
हंड्रेड रुपये रहा होगा कम से कम।
वज़न की हम बात कर रहे हैं।
अच्छा। अठारह के जी लगभग पर पौधा हमारा वेट हुआ है।
और जो आप बेचे हैं तो बेचने में प्रति किलो के हिसाब से क्या रेट मिल गए हैं?
जी। चौदह के भी हुआ है।
चौदह के लगभग। और मार्केट का जो रेट ऊपर नीचे गया है ये किस तरह से गया है?
चौदह रुपये। वो बीस तक भी गया है, बाईस तक भी गया है, अठारह, उन्नीस, इस तरह से रेट रहा है।
तो औसतन लगभग अगर देखा जाए तो इनका जो रेट रहा है अब की बार चौदह से लेकर के बीस बाईस तक रहा है। तो अगर हम सब देखें तो औसतन हम लोगों को रेट पंद्रह के करीब औसत या सोलह के करीब औसत रेट मिल गया है और औसत उत्पादन अट्ठारह किलो मिला है।
जी।
देखिए, इसमें अट्ठारह किलो औसत इनका मिलने का दो तीन कारण है। पहला, ये तो एक नए किसान हैं और नए किसानों को देखिए सीखने में थोड़ी समस्या होती है, अभी उनको उतना पता नहीं होता है तो मेंटेन नहीं कर पाते हैं अपनी फ़सल को। और उसके बाद जो है आपका जैसे जो खेत है, इनका हम खेत देखे हैं तो ये एक लेवल में नहीं था, कहीं पर ज़्यादा उपजाऊ है तो कहीं पर कम उपजाऊ है, और इसके साथ साथ जो खेत ऊँचा और नीचा भी है। तो ये जो है कुछ स्थितियाँ रही हैं जो इनके फ़सल को, फ़सल के उत्पादन को प्रभावित की हैं। हालाँकि अब ये जो केला है ये कट चुका है और कुछ बाकी हैं जो कट ही जाएँगे जल्द ही, और साथ में पेड़ी भी छोड़ दी गई है और पेड़ी भी औसतन तीन से चार फीट के बीच में इस समय चल रही है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इतना कम उत्पादन मिलने के बावजूद भी अब की बार प्रॉफिट में तो रहे ही होंगे।
जी जी, प्रॉफिट में।
तो देखिए, अगर आप कोई भी फसल करने जाते हैं तो जो सबसे चीज जरूरी होती है वो ये है कि आप सब जो है फसल पे अच्छे से ध्यान दीजिए। अभी ये धान और गेहूँ की तरह फसलें नहीं है, इनको अच्छे से सेवा करनी पड़ती है और अगर अच्छे से आप सेवा करेंगे तो आपको मुनाफा तो जरूर मिलना है। आप देखिए, हम किसानों के साथ काम करते हैं तो एक चैलेंज के साथ काम करते हैं। ये चाचा जी हैं और इनके जो भतीजे हैं वो जो है जॉब छोड़ करके केले की खेती की शुरुआत किए थे। तो जब वो जॉब छोड़ करके आए थे तो हमारे पास फ़ोन किए थे कि हम जॉब छोड़े हैं और केले की खेती अब कर रहे हैं, तो क्या स्थिति होगी। तो हमने कहा कि आप सब साथ में बने रहिए और देखिए क्या स्थिति होती है। तो अभी जो स्थिति है वो आप सब देख रहे हैं। तो अब देखिए, जो एक समस्या आती है लोगों की, गाँव वाले क्या कहेंगे, तो उन सब चीज़ों पे मत जाइए। हम हर वीडियो में ये प्रश्न उठाते हैं क्योंकि जितने भी किसान हैं हमसे यही पूछते हैं कि गांव वाले ये कह रहे हैं या फिर गांव वाले वो कह रहे हैं। तो आप इन सब पे मत जाइए, आप खेती कीजिए और इसको अंतिम लक्ष्य तक पहुंचाइए। और मार्केटिंग में एक अनुभव इन्हें जो मिला है ये हम जान लेते हैं। तो जब आप पहली पहली बार केला सेल किए खरीदार के साथ, तो खरीदार का क्या रुख था?
जी। देखिए, आते हैं मतलब आपके पास छोटे छोटे व्यापारी आएंगे टुकड़ों में, और कोई आपको जैसे आ, लगा दिया दो सौ दस रुपये, कोई लगाएगा डेढ़ सौ, कोई लगाएगा दो सौ, तो आप उनके चक्कर में मत फंसिए। हम लोग भी फंस गए थे। इसी तरह से हज़ार मतलब पीस वो काट ले गए बड़ी बड़ी, उसके बाद वो अपना फिर आ, मतलब पैतरा खेलने लगते हैं कि आप केजी से दे दीजिए, ऐसे करिए वैसे करिए। तो आप जब भी अपने माल का उत्पादन करिए, सीधे आप मंडी में जाइए, वहाँ डेली का डेली रेट खुला रहता है और आपको अच्छा मुनाफा होगा।
कल शाम को हम इनके यहाँ आए और जब कल शाम को आए थे तो यहाँ पर जो स्थिति थी वो दो गाड़ियाँ लोड हो रही थी और उसके बाद जो है अब दीपावली भी आ गई है। आज तेईस तारीख है और सत्ताईस तारीख को दीपावली है और ये जो साल चल रहा है 2019 चल रहा है। हमको भी जल्द निकलना था, नहीं तो आपको मनबोध जी से भी मिलवाए होते और ये उनके चाचा हैं। तो अब जो है आ, सारी चीज़ें अच्छे से चल रही हैं। जो देखिए बिक्री में जो समस्या होती आती है वो पहली साल लगभग सभी किसानों को आती है, थोड़ा सीखना पड़ता है और जब आप सीख लेते हैं तो आपको अच्छा अनुभव मिल जाता है। इतने कम उत्पादन में भी इनको अच्छा प्रॉफिट मिला हुआ है। और आप सब देखिए, ऐसा नहीं है कि केले में मुनाफा इतना ज़्यादा होता है। देखिए, जो किसान है, जहाँ पर आपके क्षेत्र में जो फसल ज़्यादा हो रही है तो उस क्षेत्र में आप उस फसल को मत उगाइए, यही जो है सफलता है। और देखिए, जैसे जिस क्षेत्र में गोभी ज़्यादा होती है तो वहाँ पर रेट डाउन हो सकता है, लेकिन जिस क्षेत्र में गोभी नहीं हो रही है तो अगर आप वहाँ उपजाते हैं तो वहाँ आपको अच्छा रेट मिलने का चांस ज़्यादा होता है अन्य क्षेत्र की अपेक्षा में। तो सारी चीज़ें आप करते रहिए, देखते रहिए और रिसर्च करके आप चीज़ों की शुरुआत कीजिए। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस।